हेलो दोस्तों, आज मैं आप सब लोगों को एक राज की बात बताने आया हूँ जो मुझे भी पर्सनली बहुत पसंद है और बहुत सारे लोगों को भी पसंद है। बहुत सारे लोगों ने मुझे मैसेज करके पूछा, वो लोग जब मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करते हैं, मुझे देखते हैं ना कि मेरे इंस्टाग्राम पर इतने सारे एक्टर्स के साथ पिक्स है, बहुत सारे एक्टर्स के साथ है, तो पूछते हैं कि सर क्या आप पहले इसी लाइन में थे, क्या इसी इंडस्ट्री में थे, क्या करते थे? और वो मूछों के बारे में बहुत पूछते हैं कि मूछें कैसे, क्या बहुत से लोगों को पसंद आती है। तो आज इसी सब के बारे में बताऊंगा मैं आपको, एंड तक देखो आपको सब पता चल जाएगा इसके बारे में। सबसे पहले तो आपको मूछों के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ कि जब बचपन में छोटे थे तो एक डायलॉग बहुत सुना था कि मूछें हो तो नत्थूलाल जैसी हो, मूछें हो तो नत्थूलाल जैसी हो। तो एक तो थोड़ा सा वो भी था मन में। एक जिम्मी शेरगिल जी हैं मेरे, मतलब बहुत ही पसंद है मुझे, वो बहुत अच्छे लगते हैं वो एक्टर। उनकी एक मूवी आई थी कुछ साल पहले, साहिब बीवी और गैंगस्टर। वो मूवी मुझे बहुत पसंद थी पर्सनली, मैंने कई बार देखी है। तो उसमें उन्होंने ऐसी मूछें रखी थी और उनकी मूछें देखकर मैं इंस्पायर हुआ था। और तब मैं पापा को बोलता था, मैं छोटा था उस टाइम, कि पापा मेरे को भी ऐसी मूछें रखनी है, मेरी भी ऐसे करवा दो, मेरी ऐसी हो जाएंगी ना। मैं बहुत तंग करता था पापा को। और कैसे हुई मेरी ये मूछें और मतलब पापा ने क्या क्या मेरे को अपने टिप्स दिए, नुस्खे दिए कि क्या क्या करने से मेरी ऐसी मूछें हुई, वो मैं आपको आगे बता दूंगा। अगर आप कहोगे तो उसके लिए एक अलग वीडियो भी बना दूंगा। और एक्टर्स की बात करूं तो एक्टर से तो मैं बहुतों से मिला हूं, मतलब गिनती ही नहीं है, शायद मेरे को ध्यान भी नहीं होगा किन किन से मिला हूं। लेकिन एक जिम्मी शेरगिल जी ही ऐसे हैं जिनसे मैं मिलना चाहता हूं सच्चे दिल से, मन से, और उन्हीं से नहीं मिल पाया। इतने लोगों से मिल लिया, sonu sood जी से, राजकुमार जी से, बहुत बड़े बड़े एक्टर से मिला हूँ, लेकिन जिम्मी शेरगिल से नहीं मिल पाया जिनसे मिलना चाहता हूँ। चलो इतनी बड़ी ज़िंदगी है, अभी बहुत लाइफ पड़ी है, हो सकता है कभी मौका मिले मिलने का। और मूछें तो देखो हमारे इस भाई की भी हैं, मेरे को मतलब हर चीज़ मूछों वाली पसंद है। ये भाई भी मैंने मूछों वाला ही ला के रखा हुआ है यहाँ पे। अगर आप लोग चाहो ना तो आप लोग मुझे जिम्मी शेरगिल जी से मिलवा सकते हो। आप मेरी इस वीडियो को इतना फैला दो, इतना शेयर कर दो कि ये उन तक पहुंच जाए और क्या पता वो मुझसे मिलने के लिए राजी हो जाए, तैयार हो जाए। तो आप लोग मेरी मदद करो तो क्या पता मेरा ये सपना भी पूरा हो जाए। अब अगर आपको एक्टर्स वगैरह के बारे में बताऊं कि उनसे कैसे मिला, कहाँ मिला, किस किस से मिला, देखो सबके अपने अपने शौक होते हैं, सबकी हॉबीज होती हैं। मुझे बचपन से ही ना ये फिल्म इंडस्ट्री वगैरह, क्रिकेट वगैरह, मतलब ये जितने भी एक्टर्स और सेलिब्रिटीज होते हैं ना, इनसे मिलने का बहुत शौक है। कुछ लोग कहेंगे कि ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। देखो हो सकता है आपके लिए बड़ी नहीं होगी, लेकिन मेरे लिए बड़ी है, मेरा ये शौक है। हर बंदे की अलग अलग शौक होते हैं, अलग अलग हॉबीज होते हैं। और अगर एजुकेशन के बारे में भी बात करें ना, पढ़ाई की भी बात करें ना, तो देखो पढ़ाई में भी जो आदमी किताबी कीड़ा होगा ना, ज़रूरी नहीं है कि उसी को सफलता मिले। सिर्फ किताबी कीड़े होने से कभी भी सफलता नहीं मिलती। आपको एक बैलेंस लाइफ रखनी चाहिए, एक हर चीज़ को लेके चलना चाहिए अपनी लाइफ के साथ। मतलब अपने शौक को और अपनी हॉबीज़ को भी नहीं मारना चाहिए, उनको पूरा करना चाहिए। अगर मैं सिर्फ पढ़ता ही रहा यार, मैं पढ़ता ही रहूँ तीन चार साल, उसके बाद मेरी नौकरी लग भी जाए, सब कुछ हो भी जाए, और मैं सब कुछ मतलब अपनी लाइफ को ऐसे कर दूँ, बिल्कुल नीरस सा कर दूँ, सब कुछ छोड़ छाड़ के, तो वो सक्सेस, उसको मैं सक्सेस नहीं मानता। अगर आप पढ़ाई के साथ साथ अपने हॉबीज़ को सब कुछ पूरा करके करोगे ना, उसको मैं सक्सेस मानता हूँ। और उससे क्या होता है, जब आप अपनी हॉबीज़ को और अपने मनपसंद चीज़ें करोगे ना, तो आपको माइंड भी फ्रेश रहेगा। माइंड फ्रेश रहेगा तो ज़्यादा आउटपुट निकल पाएगी, एफिशिएंसी अच्छी निकल पाएगी, अच्छे से पढ़ पाओगे। जब भी मैं इन एक्टर्स वगैरह से मिलकर आता था ना, उस दिन मैं कोशिश करता था डबल पढ़ूँ, जितना मैं नॉर्मल डेज में पढ़ता हूँ उससे ज़्यादा पढ़ूँ। और उस दिन एक्चुअल में मेरी एफिशिएंसी ज़्यादा निकलती थी, क्योंकि मेरा माइंड फ्रेश रहता था और अच्छा रहता था। और देखो फ्रेशनेस तो हर किसी को चाहिए। अगर आप फ्रूट्स और वेजिटेबल्स भी खरीदने जाओगे ना, वो भी तो फ्रेश मांगते हो ना आप, आप कहोगे कि भैया फ्रेश देना, तो माइंड भी तो फ्रेश होना चाहिए। सबसे ज़रूरी तो माइंड का फ्रेश होना है। मतलब कहने का मेरा मतलब ये है कि आपको सिर्फ हॉबीज़ भी नहीं करनी, सिर्फ पढ़ाई भी नहीं करनी, आपको बैलेंस रखना है कि अपने जो शौक है उनको भी पूरा करो और अपनी पढ़ाई भी रखो साथ साथ। मेरा क्या था, मतलब जैसे मैंने आपको बताया कि बचपन से ही बहुत शौक था ऐसे इन सबसे मिलने का, तो मेरे को जब भी पता चलता था ना कि हमारी सिटी में या आसपास कहीं कोई फिल्म की शूटिंग हो रही है या कोई आया हुआ है, तो मैं कोशिश करता था मिलने की। rajkumar rao हैं, बहुत बड़े एक्टर हैं, आप सब लोग उनके बारे में जानते होंगे, नहीं भी जानते होंगे, वैसे तो शायद कोई नहीं होगा ऐसा जो उनका, जिन्होंने उनका नाम नहीं सुना होगा, सब लोग जानते होंगे। क्वीन मूवी आई है, बहुत सी मूवीज आई हैं उनकी। वो एक्चुअल में हमारे यहीं गुड़गांव के रहने वाले हैं और मेरे बहुत क्लोज फ्रेंड के फ्रेंड हैं। तो उनसे तो मैं इतनी बार मिला हूँ, शायद मतलब मेरे को ही ध्यान नहीं कितनी बार मिल चुका हूँ मैं उनसे। बहुत ही हम्बल पर्सन है, इतने डाउन टू अर्थ है, मतलब इतनी ऊंचाई तक, इतने अच्छे लेवल तक पहुंचने के बाद भी इतने डाउन टू अर्थ हैं कि मैं बता नहीं सकता आपको। उसके बाद जो मेरे सेक मतलब rajkumar rao तो हैं ही मेरे फेवरेट हैं ही, और एक और जो मेरे फेवरेट एक्टर हैं sonu sood जी, उनके लिए तो आजकल तो मन से इतनी रिस्पेक्ट निकल रही है, उन्होंने इतने लोगों की मदद करी और मतलब वो तो मसीहा बने हुए हैं लोगों के लिए। उनसे भी मिला हूँ मैं इवेंट्स वगैरह में, वो भी बहुत डाउन टू अर्थ हैं और बहुत अच्छे हैं। और भी बहुत सारे एक्टर से मिला हूँ। और एक और चीज़, इन सारी चीज़ों ने भी ना मेरी पढ़ाई में बहुत मदद करी। वो मदद कैसे करी, देखो मुझे और मेरे पापा को, हम सबको ना, मतलब मैं जब से छोटा था पापा मैजिक शो वगैरह दिखाने ले जाते थे, तो बचपन से ही शौक था उस चीज़ का। तो पहले तो गुड़गांव में बहुत शोज लगते थे, अब पिछले कई सालों से नहीं लग रहे, रीज़न पता नहीं क्या है। तो एक सम्राट शंकर जी हैं, बहुत ही बड़े जादूगर हैं, वर्ल्ड फेमस हैं वो। तो उनके जादू के शो देखे हुए कई साल हो गए थे, तो हमने कहा कि पता करते हैं कहाँ लगा हुआ है, तो हमें पता लगा कि कुरुक्षेत्रा के पास लाडवा में लगा हुआ था उनका मैजिक शो। तो हम सब, हमारी फैमिली गुड़गांव से वहाँ तक गए, उनका शो देखा, उनसे मिले, उनको बताया कि हम ऐसे ऐसे गुड़गांव से हैं, बहुत अच्छे हैं वो, उन्होंने हम बहुत अच्छे से ट्रीट किया, हमारे साथ बैठे बाद में शो के बाद, और पर्सनली उन्होंने हमें मैजिक शोज़ वगैरह, मैजिक ट्रिक्स वगैरह करके दिखाए। और उन्होंने कुछ ऐसी maths की भी ट्रिक्स बताई मेरे को कि इन maths की ट्रिक्स से भी जादू कर सकते हैं। तो उससे मेरे मन में मतलब इतनी सारी चीज़ें और आई कि मैंने और मेरे बड़े भैया ने फिर इन चीज़ों पे और रिसर्च करना शुरू किया, maths की ट्रिक्स, maths की जादू, इन चीज़ों से हमारी ट्रिक्स वगैरह और कैलकुलेशन वगैरह बहुत स्ट्रॉन्ग हुई, तो बहुत फ़ायदा हुआ। और चलो मुद्दे की बात पर आते हैं, जो पहले बात कर रहा था, आयुष्मान खुराना है, उनकी शूटिंग हुई थी यहीं मेरे घर के बिल्कुल पास, तो शूटिंग में गया था मैं। और भी बहुत सारे हैं, मैं नाम क्या मतलब मैं फोटोज़ डाल दूंगा यहाँ, आप देख लेना। और मेरे फ्रेंड के घर में शूटिंग हुई थी गुड़गांव में कुछ साल पहले, एक मूवी आई थी बजाते रहो, वहाँ तुषार कपूर और रवि किशन जी हैं जो हमारे, वो मिले थे। रणवीर शौर्य बहुत बड़े एक्टर हैं, वो मिले थे वहाँ पे उस शूटिंग में। और एक और चीज़ देखो, मेरी एक और क्या हॉबी और क्या पसंद था, मैं जब भी परेशान हो जाता था ना पढ़ पढ़ के, माइंड थक जाता था, तो अपने पापा के साथ टाइम स्पेंड करके उनको कहता था कि कोई मतलब वो पुराने टाइम की कोई स्टोरी वगैरह सुनाते थे मुझे, या तो महाभारत की सुना दी, कृष्ण भगवान की सुना दी, कोई भी ऐसी स्टोरी सुनाते थे, तो उससे बहुत माइंड रिलैक्स हो जाता था। क्या करते थे हम, हम घर के सामने ही पार्क है तो पापा पार्क ले जाते थे मुझे, वहाँ बैठ के कोई भी स्टोरी याद आती थी तो वो मेरे को सुनाते थे। तो उससे क्या हुआ, महाभारत में भी मेरा बहुत इंटरेस्ट आने लगा। और लकीली मेरे को महाभारत के भी जो कैरेक्टर्स हैं, जो पुरानी महाभारत है बहुत सारे लोगों ने देखी होगी, अर्जुन बनते हैं जो उसमें उसमें जो गुरु द्रोण बनते हैं, उन सब कैरेक्टर से भी मिलने का मौका मिला। सतीश कौशिक जी हैं, डायरेक्टर हैं बहुत बड़े, उनसे। और इतने बड़े बड़े क्रिकेटर्स जैसे chris gayle हो गए, sehwag हो गए, और के एल राहुल, सिद्धार्थ कौल, वेंकटेश प्रसाद, बहुत सारे ऐसे हैं लोग जिनसे मुझे मिलने का मौका मिला। रफ्तार, दीपमणि, जे स्टार, कनिका कपूर जी, neha kakkar जी, बहुत सारे सेलिब्रिटीज हैं। और मेरे फेवरेट सिंगर सिद्धू मूसेवाला, उनसे भी मिलने का मुझे मौका मिला, उनसे भी मैं मिला था। और जो ये मैंने आपको स्टोरीज वाली बात बताई ना कि पापा स्टोरी सुनाते थे, ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ उस टाइम सुनता था प्रिपरेशन के टाइम पे, मैं आज भी सुनता हूँ। मुझे आज भी वो सब बहुत पसंद है। जब परेशान होता हूँ, थका होता हूँ, तो पापा को बोलता हूँ और पापा सुनाते हैं। उससे क्या फ़ायदा होता है, देखो, एक तो वो क्या करते हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, मतलब जो पढ़ाई वाली चीज़ें हैं ना, उनको भी स्टोरी में बना के सुना देते हैं कि मजाक मजाक लगता है कि खेल हो रहा है और चीज़ें सीख जाता हूँ मैं। और वो अच्छी अच्छी चीज़ें सिखाते हैं, जैसे कभी महाभारत के ऊपर, कभी रामायण के ऊपर, कभी भगवान कृष्ण भगवान के ऊपर, मतलब हमारे जो भी हमारा कल्चर है उस सबसे रिलेटेड बहुत अच्छे अच्छा ज्ञान देते हैं मेरे को। अगर आप सब लोग भी इस टाइप की स्टोरी सुनना चाहते हो कि आपकी हेल्प हो पाए जीके जीएस में, तो हमारा जो दूसरा चैनल है कपूर खानदान, उस पर पापा सुनाते रहते हैं। आप वहाँ कमेंट भी कर सकते हो। और जब भी आप पढ़ाई के बीच में आप एंटरटेनमेंट चाहो, मतलब आप थक गए और अपने माइंड को फ्रेश करना चाहो, तो आप जाकर उस चैनल को देख सकते हो। आपको बहुत मतलब अच्छा लगेगा उसको देखकर और आपकी थकान दूर हो जाएगी। और उम्मीद करता हूँ कि आज जो मैंने आपको बातें बताई, जो आप सब पूछते थे कि एक्टर से कैसे मिलते हो, मूछों के बारे में, आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और आपको अच्छा लगा होगा। और मूछों के बारे में भी अगर आप पर्टिकुलर एक वीडियो चाहते हो कि क्या क्या करता हूं मैं, तो आप बता देना, मैं उसके ऊपर एक वीडियो ले आऊंगा। और हमारा जो दूसरा चैनल है कपूर खानदान, उसको आपको ऊपर आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां जाकर देख सकते हो। तो मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में।